Assalamu alaikum. My name is Michelle Tayyab and welcome to Gohar Publishers. Our motto is redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning. और हमने जो है वो हम चैप्टर नंबर फोर पढ़ रहे हैं और चैप्टर नंबर फोर में जो है वो हमने फोर कैलिफ्स के बारे में पढ़ा और उनको बहुत डिटेल डिस्कस किया। अब उसके हवाले से जो है एक ओवरव्यू हमारे पास एक्सरसाइज है जिसमें हमारे पास कुछ क्वेश्चन आंसर्स हैं, एमसीक्यूज़ हैं और फिल इन दी ब्लैंक्स हैं। तो आइए मिलके उसको सॉल्व करते हैं। जी हाँ, तो सबसे पहले यहाँ पर ए हमारे पास पार्ट है जिसके अंदर लिखा हुआ है check tick the correct answer from the options. आपको नीचे कुछ जो है वो एमसीक्यूज दिए हुए हैं जिसमें नंबर वन पर है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबीयीन वाज बॉर्न इन। ए पे है हमारे पास मदीना, बी पे है हमारे पास मक्का। तो राइट आंसर है बी मक्का। नंबर टू पे है हमारे पास the first male adult who accepted Islam was. A पे है हमारे पास हज़रत रज़ी रज़ी ताला अन्हो, बी पे है हमारे पास हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी ताला अन्हो। तो इसका आंसर है बी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी ताला अन्हो। नंबर थ्री पे है हमारे पास who was in the cave Thawr with Hazrat Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुल नबीयीन। ए पे है हमारे पास हज़रत उस्मान रज़ी ताला अन्हो, बी पे है हमारे पास हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी ताला अन्हो। तो इसका आंसर है बी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी ताला अन्हो। नंबर फोर और लास्ट पे है हमारे पास at the time of acceptance of Islam Hazrat Ali रज़ी ताला अन्हो वॉज। ए पे है हमारे पास सेवन ईयर्स ओल्ड, बी पे है हमारे पास टेन ईयर्स ओल्ड। तो हमारे पास करेक्ट आंसर है बी टेन ईयर्स ओल्ड। और यहाँ पे जो है वो एमसीक्यूज़ हमारे ख़त्म होते हैं। अब हम चलते हैं बी पार्ट की तरफ जो है fill in the blanks with the correct words from the box. आपको एक ऊपर बॉक्स नज़र आ रहा है, नीचे कुछ फिल इन दी ब्लैंक्स हैं, हमने उसके ज़रिए जो है इन ब्लैंक्स को फिल करना है। नंबर वन पे है हमारे पास there would be no dash until the day of judgment after Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुल नबीयीन। तो इस डैश में आएगा प्रॉफिट। नंबर टू पे है हज़रत उस्मान रज़ी ताला अन्हो ऑल्सो कॉल्ड डैश। तो इस डैश में आएगा ज़ुल्करनैन। नंबर थ्री पे है हमारे पास हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो टाइटल वॉज डैश। तो इस डैश में आएगा फ़ारूक। और लास्ट पे हमारे पास जो ब्लैंक है वो है the first immigration of Islam was towards dash. तो इस डैश में आएगा अबिसीनिया। यहाँ पर जो है वो हमारे फिल इन द ब्लैंक्स भी ख़त्म होते हैं। सी पे आपको नज़र आ रहा है कुछ क्वेश्चन आंसर दिए हुए हैं। Answer the following question. Number one पे है who was Hazrat Abu Talib. तो इसका आंसर है Hazrat Abu Talib was the father of Hazrat Ali and the uncle of Hazrat Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुल नबीयीन।
नंबर टू पे हमारे पास क्वेश्चन है who was हज़रत खतीजा रज़ी ताला अन्हा? तो इसका आंसर है हज़रत खतीजा रज़ी ताला अन्हा was the first wife of Hazrat Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुल नबीयीन। नंबर थ्री पे है हमारे पास who were the sons of Hazrat Ali रज़ी ताला अन्हु? तो इसका आंसर है हज़रत इमाम हसन एंड हज़रत इमाम हुसैन रज़ी ताला अन्हो were the sons of Hazrat Ali रज़ी ताला अन्हो। और लास्ट पे है हमारे पास what tribe did Hazrat Usman Ghani belongs to? इसका आंसर है Hazrat Usman Ghani belongs to the tribe of Quraish. और यहाँ पे जो है वो हमारी एक्सरसाइज ख़त्म होती है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि हमने जो चैप्टर नंबर फोर की जो ओवरव्यू एक्सरसाइज आपको सॉल्व करवाई वो आपको अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।